हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के एक नए वीडियो में, जिसमें मैं कंटिन्यू करने वाला हूँ मिड सेम के जो थोड़ी सी नॉलेज बची हुई है और मिड सेम के मार्क के बारे में, ठीक है। तो मैंने अब पिछले दो तीन दिनों से मिड सेम के एग्जाम के वीडियोस डालना स्टार्ट किए, तो उसमें स्टूडेंट्स को जनरली एक कन्फ्यूजन यहाँ पे बहुत आती है कि मिड सेम के एग्जाम है वो Final Result है, जो आपका जो फर्स्ट सेम खत्म होता है उसके बाद जो Final Result होता है उसके अंदर किस तरह से ऐड होता है और क्यों ऐड होता है, मतलब कुछ उसमें से हाफ मार्क डिवाइड होता है या फिर डायरेक्टली ऐड होता है, तो ये बहुत सारी कंफ्यूजन थी। तो देखिए ये जो वीडियो है इसमें मैं आपको यही समझाने वाला हूँ कि किस तरह से आपके यहाँ पे मिड सेम के मार्क यहाँ पे आपकी जो Final एग्जाम्स है उसमें ऐड होने वाले। सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको दो तरह के GTU के केस लेने वाला हूँ, ठीक है, दो तरह के सब्जेक्ट्स, जिसमें से पहला होगा कि जिसके अंदर आपका यहाँ पे आएगा प्रैक्टिकल्स और दूसरे वाले सब्जेक्ट्स में यहाँ पे आपका प्रैक्टिकल नहीं आएगा। अब यहाँ पे मैं सपोज लेके चलूँ कि यहाँ पे जो सब्जेक्ट्स आएंगे उसके अंदर होंगे प्रैक्टिकल, ठीक है। अब यहाँ पे प्रैक्टिकल्स होंगे तो इसके मार्क हो जाएंगे 150। अब यहाँ पे ये जो मैं दूसरा यहाँ पे जो सब्जेक्ट्स ले रहा हूँ इसमें मान लीजिए कि प्रैक्टिकल नहीं है तो इसके मार्क हो जाएंगे 100। और यहाँ पे मैं आपको लिख के देता हूँ नॉन प्रैक्टिकल, तो इससे क्या होगा कि यहाँ पे मैंने आपको दो तरह के सब्जेक्ट्स आपको दिखाए हैं। अब यहाँ पे जिसका प्रैक्टिकल है यानी कि ये वाला सब्जेक्ट्स, तो इसमें आप ले सकते हैं डेटा स्ट्रक्चर। डेटा स्ट्रक्चर के अंदर आपका यहाँ पे GTU का पेपर होगा, मिड सेम होगा, प्लस आपकी यहाँ पे होंगी प्रैक्टिकल। यहाँ पे जो दूसरा नंबर का है कि जिसके अंदर है नॉन प्रैक्टिकल, तो इसके अंदर यहाँ पे आपके यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपके प्रैक्टिकल्स नहीं होंगे, तो यहाँ पे आपके सिर्फ 100 मार्क की ही एग्जाम आएगी। यानी कि सपोज मान लीजिए कि मैं यहाँ पे आपको लेके चलता हूँ मैथ्स का एग्जाम्पल, तो मैथ्स के अंदर कोई भी प्रैक्टिकल एग्जाम नहीं होती है। अब यहाँ पे मैं फटाफट से इसको इरेज कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे आपको इसका कंसेप्ट समझाना चाहता हूँ। इसके अंदर फिर से तीन पार्ट, तीन पार्ट होंगे, जनरली डिवाइड होंगे, ठीक है, और इसके अंदर होंगे सिर्फ दो पार्ट। अब मैं यहाँ पे आपको फटाफट से लिख के समझा देता हूँ कि किस तरह से यहाँ पे तीन पार्ट होंगे। पहला पार्ट आपका आएगा 70 पे, दूसरा पार्ट यहाँ पे आएगा 30 पे, और तीसरा पार्ट यहाँ पे बचा हुआ आएगा 50 पे। यहाँ पे किस तरह से होगा, यहाँ पे आपका पहला पार्ट आएगा 70 पे और यहाँ पे जो दूसरा पार्ट होगा वो आएगा 30 के ऊपर। अब यहाँ पे चलिए, अब सारा का सारा पिक्चर यहाँ पे क्लियर होते जा रहा है। सबसे पहले ऊपर दो तरह के सब्जेक्ट्स, जिसमें पहला था कि जिसके अंदर प्रैक्टिकल होगा, दूसरा होगा कि जिसके अंदर प्रैक्टिकल नहीं है। अब देखिए यहाँ पे प्रैक्टिकल होंगे तो इसके मार्क हो जाएंगे 150, यहाँ पे प्रैक्टिकल नहीं है तो इसके मार्क होंगे 100। अब 150 का मैं डिवाइड करूँ तो वो होता है 70, 30, 50। 70 होगा आपका GTU का Final सेमेस्टर एग्जाम की जो आपका सेमेस्टर खत्म होने पर आपका आता है वो वो कंडक्ट करती है GTU। उसके बाद आएगा 30 मार्क की, ये आपकी होंगी मिड सेमेस्टर एग्जामिनेशन की जो आपका हाल ही के टाइम में आपको मिड सेमेस्टर की एग्जाम देनी होगी। और उसके बाद यहाँ पे आएंगे बचे हुए 50। अब ये 50 होते हैं प्रैक्टिकल के मार्क जो कॉलेज कंडक्ट करती है। अब ये प्रैक्टिकल के अंदर भी बहुत सारे डिवीजन होते हैं। यहाँ पे आपके प्रैक्टिकल के मार्क, वाइवा के मार्क, असाइनमेंट के मार्क, अटेंडेंस के मार्क और बहुत तरह के यहाँ पे मार्क होते हैं कि जो डायरेक्टली कट होके आपको मिलते हैं। मान लीजिए कि कॉलेज ने यहाँ पे कंडक्ट किया था 30 मार्क्स का प्रैक्टिकल, ठीक है, तो यहाँ पे कॉलेज डायरेक्टली 30 मार्क आपकी जो रिजल्ट है उसमें ऐड नहीं करेगी, वो थोड़ा सा कट के आपके मतलब ये 50 काउंट होता है। बट अगर हम मिड की बात करें तो मिड के मार्क डायरेक्टली यहाँ पे ऐड हो जाएँगे आपकी फाइनल में और ये हो जाएँगे डायरेक्टली हंड्रेड। तो मिड में आपको मान लीजिए कि आपको आते हैं बीस मार्क, तो ये होंगे सेवेंटी प्लस बीस। अब सेवेंटी में आपको जो भी स्कोर मिलता है फाइनल सेम में वो होगा। मान लीजिए कि आपको यहाँ पे सेवेंटी में से मिला है फिफ्टी, यहाँ पे थर्टी में से मिला है ट्वेंटी, तो आपको हंड्रेड में से कितने होंगे, यहाँ पे fifty plus twenty is equal to seventy, तो आपको हंड्रेड में से यहाँ पे मिलने वाले हैं सेवेंटी मार्क और बाकी बचा हुआ यहाँ पे प्रैक्टिकल्स का जो भी होगा वो ऐड हो जाएगा। ऑन एन एवरेज चलिए लेके चलते हैं कि आपको यहाँ पे जो फिफ्टी है उसमें से आपको कॉलेज ने दी है थर्टी, तो ये टोटल हो जाएगा आपका हंड्रेड, यानी कि वन फिफ्टी में से आपको कितने मिले हैं, हंड्रेड मार्क मिले हैं। तो ये सपोज मान लीजिए कि यहाँ पे डेटा स्ट्रक्चर नाम का जो सब्जेक्ट था उसके अंदर आपको इस तरह से यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं मार्क्स। अब यहाँ पे चलिए इस साइड आ जाते हैं कि जिसके अंदर हम बात करते हैं नॉन प्रैक्टिकल यानी कि मैथ्स जैसा सब्जेक्ट्स, तो मैथ्स के अंदर कोई भी प्रैक्टिकल परफॉर्म नहीं करना होता है, तो इसमें आपकी सिर्फ सेवेंटी मार्क की आएगी GTU एग्जाम, बाकी के बचे हुए थर्टी की होगी मिड सेम और ये डायरेक्टली ऐड होके हो जाएँगे आपके जो Final Result है वो। तो यहाँ पे मैंने आपका सारा कंफ्यूजन I hope अब तक दूर कर लिया होगा, क्योंकि इसके अंदर बहुत सब कुछ मतलब फर्स्ट सेम में आपको स्टूडेंट्स में जनरली दिक्कत आती है। तो ये यहाँ पे पूरा का पूरा मैंने डिवीजन करके आपको यहाँ पे समझा दिया है कि किस तरह से मार्किंग आपकी रहने वाली है। So that's it for today's video. Thank you very much for watching this video. If you have doubts then feel free to ask me in the comment section. Thank you, bye bye.